और आज आपने देखा कि जब ED ने उनको सम्मान किया, पूछताछ के लिए उनको चिट्ठी भेजा, तो उनको बड़ी तकलीफ हो रही है। अब वो कह रहे हैं कि भाई हम आदिवासी हैं। भाई आदिवासी हैं तो आदिवासी को झारखंड को लूटने की उनको कोई लाइसेंस तो नहीं मिला है। उनको सरकार चलाने का लाइसेंस भी जनता ने उनको दिया है, मैंडेट। अब सरकार चलाइए। ये जितनी जो प्रॉपर्टी है, प्राकृतिक संपदा है, सरकार तो एक कस्टोडियन होता है, उसको ठीक प्रकार से आप चलाइए। लेकिन आप अगर इसको लुटाइएगा तो फिर भारतीय जनता पार्टी चुप नहीं रह सकती है, आंदोलन करेगी, जनता भी चुप नहीं रहेगी। अब उनको आदिवासी याद आ रहा है, भाई कौन से आदिवासी, लूटा तो इन लोगों ने, कौन लूटा है? उन लोगों का नाम आप सबको पता है, कौन कौन लोग जेल में है, कौन सा वो गरीब है। तो ये जो आज इस प्रकार की स्थिति, और इसके बाद आप देख रहे होंगे कैसे धमकी दे रहे हैं, तो मुझे लगता है कि hemant soren जी को कानून का पालन करना चाहिए। और ये जो धमकी देना कि भाई कोई जुलूस प्रदर्शन करेगा, देखना कौन है वहाँ पर बैठे उसके हम ये करेंगे, भाई हर कोई जानता है कि तीन वर्षों से क्या कर रहे हैं, किस प्रकार से। और हमने यही बात बार बार हम कहते रहे, भाई जिसका काम था, पुलिस प्रशासन का काम था अपराधियों को पकड़ना, गलत कर रहे हैं उसको पकड़ना, उसको सजा देना, लेकिन ये काम ना करवा करके इनको टूल की तरह यूज करते थे। सरकार के विरोध में अगर कोई आवाज़ उठा रहे हैं, उनके ऊपर तरह तरह की केस में उसको फंसा देना, किसी से छुपा हुआ नहीं है, चाहे देवघर हो, चाहे रांची हो, चाहे संथाल परगना हो। हम तो एक एक केस, चूंकि यहाँ मैं उन केसों की मैं अभी उल्लेख नहीं करना चाहता हूँ, जब मौका मिलेगा तो मैं जरूर उल्लेख करूंगा। भाई जिन लोगों ने सरकार को लिख करके देते हैं, थाना को लिख के देते हैं, सीओ को लिख करके देते हैं, डीसी को लिख करके देते हैं, ये गड़बड़ी हुआ है, उस पर कार्रवाई नहीं करते, कार्रवाई बल्कि उन लोगों के ऊपर जो कंप्लेनर होते हैं उनके ऊपर तरह तरह की केस करके उनको फंसा देना, चाहे वो जेल में डाल देना, ये काम हो गया फितरत इनका। भाई अब ये बहुत दिनों तक नहीं चलेगी। और लोकतंत्र में जो कानून है उसका हर किसी को सम्मान करना चाहिए। और मैं तो आज कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार चला रहे हैं। याद करिए, आज देश के जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी है, जब मुख्यमंत्री थे उस समय क्या कहते हैं, एटीएस क्या बोलते हैं उसको, एसआईटी, एसआईटी के सामने दस दस घंटा तक उनको पूछताछ हुई है।
एसआईटी।
कोई ऐसा थोड़ो है। कभी कोई मोदी जी ने तो कभी कोई ये नहीं कहा कि भाई हम नहीं जाएंगे, नहीं ये करेंगे।
और सदैव लोगों ने कानून का पालन किया है। बीजेपी के कोई लीडर आप याद करिए, मैं तो उन आडवाणी जी का भी याद करिए, उस समय उनके ऊपर छोटा सा करप्शन का आरोप लगा, पार्लियामेंट से रिजाइन दे करके चले गए। उन्होंने कहा कि दोष मुक्त होंगे तभी हम पार्लियामेंट पर कदम रखेंगे। तो भारतीय जनता पार्टी ने हर हमेशा कानूनों का पालन किया है और आज अगर ये करप्शन में बुरी तरह से डूबे हुए हैं, लूट रहे हैं राज्य को, तो इनसे तो पूछताछ होगी ही। और हमने तो कहा कि भाई हमने जब पत्र लिखा मुख्यमंत्री को, हम तो कहते हैं कि भाई ईडी को पूछना चाहिए इनको। भाई अगर हमने डेढ़ साल पहले पत्र लिखा था कि साहेबगंज गंगा में किस प्रकार से वहां पर पत्थर का इलीगल माइनिंग हो रहा है, आखिर इन्होंने मुख्यमंत्री ने कार्रवाई क्यों नहीं किया? तो ये जो स्थिति है, पूरे लूट जिसको बोलते हैं मचाए हुए हैं। और आज उनको आदिवासी याद आ रहा है, वो लोग तरह तरह की बातें बोल रहे हैं, बीजेपी के वर्करों को धमकी दे रहे हैं। भाई बीजेपी के वर्कर तो लोकतंत्र तरीके से आंदोलन करती रहे, आज से नहीं वर्षों से करती रही है। किसी के ज़माने में कोई कभी हम लोग कोई डरे नहीं और उससे कोई विचलित नहीं हुए। और इसलिए हम कहेंगे कि विनम्र होकर के hemant soren जी को ईडी के समक्ष प्रस्तुत होना चाहिए, और नहीं तो उन्हीं के सहयोगी दल के एक लीडर का आप देख रहे होंगे ना, वो भी इसी प्रकार से बोलते थे। उसका हश्र अभी तक वो जेल यात्रा, जेल से अंदर, जेल से बाहर, यही होते रहता है, अंदर बाहर। तो आगे इनके साथ भी यही ना हो जाए।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।